फूलों वाले पेड़ पौधे लगाने से घर की सुंदरता तो बढ़ती ही है, साथ ही इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा भी बनी रहती है। वास्तु शास्त्र में कुछ ऐसे फूलों का जिक्र किया गया है जिन्हें लगाने से घर में सुख समृद्धि का वास होता है। ऐसे में आइए ऐसे ही कुछ पौधों के बारे में विस्तार से जानते हैं। गुलाब को फूलों का राजा कहा जाता है क्योंकि इसकी सुंदरता और खुशबू बहुत अच्छी होती है। घर में लाल गुलाब का फूल लगाने से नकारात्मक ऊर्जा घर से दूर रहती है और घर के सदस्यों में प्रेम बना रहता है। वास्तु शास्त्र के मुताबिक हरसिंगार का पौधा घर में लगाना बेहद शुभ माना जाता है। इस पौधे पर माता लक्ष्मी की विशेष कृपा बरसती है। घर में चमेली का पौधा लगाने से सकारात्मक ऊर्जा आती है। चमेली के फूल से शिव की पूजा करने से सुख, शांति और तरक्की बनी रहती है। वास्तु शास्त्र के मुताबिक चंपा का पौधा घर में लगाने से हर तरह के दुखों से छुटकारा मिल जाता है। इसके खुशबूदार फूल से घर में सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है। इस पौधे को उत्तर पश्चिम दिशा में लगाना चाहिए।